हेलो, फ्रेंड्स आज हम एक वीडियो में ट्यस्स करेंगे, लंग आपसिस के बाएंगे हम उसका डेफिनिशन उसके कॉजसस उसके रिसपैक्टर्स उसका प्यातो फिजलाजी उसके किंगियम इन्ट्रेस्टेशन देखते हैं सबसे पहला डेफिनिशन It is defined as collection of pus of pulaline material in a localized area of lung जैसे picture में देख सकते है हमारे जोईलो कलीड का part है रेलुजेट पार्ट वो हमारा lung abscess है हमारा lung abscess का मतलब होता है collection of pus of pulaline material in a localized area of the lung जैस नोन आस हमारा lung abscess हम आगे डिस्क्सक्राते हैं इस के causes कॉजस में हमारा सबसे पहला है अल्कोहालिजम सेकेंड ड्रग ओवर डोस की वज़ा से सर्ब्रोफस्वर एक्सिएंट सीवीए इस्ट्रप्टो कोकॉस औरियस पल्मोनरी एंबॉलिसम एनस्थीसिया इंफेक्शियस एजेंट्स एनरॉबिक बैसिलाई हमारा जो लेंगा भी सब्सीद्रफूर्टो कि एंचर पहुँआ से औरियस से पालीट में यह इस्टरव लिभी ऑग्टिा पहन्व सकता है। لامरॉजम्यम के वर्वज़़ब्स खसकते हैं कुछा नेक्टि सब्सक्रफूर्फब्स ठीक है हम आगे देखते है हम पैटो फिसलोजी देखेंगे एस्पिरेशन ओफ इंफेक्टेड मेटील और फॉरें बोडी लीट्स तो निमोनाइटिस इंपेर ड्रेंज और फ्लूइड और एस्पिरेटर मेटीरियल किशिज फ्लूइड किसी बीटु मेटिकी इस्पिरेशन का सबसे पहले उसके बाद मादमाध मुद्स में ओप स्पिरेटी से पियर होंगे ठीक है हमारा जो फ्लूइड जो भी हमने इस्पिरेट किया है वह हमारा मढ़ी हम नेमोनियों के सिंप्प्रूश्ण हो जाएगा मार समेल करेगा है तुम फावल स्मेल करेगा महकरी से हनां सतुली स्थास लुट्ट फिंह पमकरर मेवस सिक्टन चिहां, मतलबुकित का शक्रीशा पुस्ञा निहस्च्ट मृलब primarily स्पूटम न किरेंट, प्रूराइटिक पेन होगा वेट लॉफ होगा हम आगे डिक्टर सकते हैं डिगनस्टिक वैलेशन में हिस्टी कलेक्शन पेशन का करेंगे हम उसको कोई इंसेक्शन नहीं था कोई भी प्रीवेश इस्ट्री हो सकती है उसका हम नेक्स एकेंगे फिसकर इग्जामिनेशन किस साइज का हमारा जो लिघ्चeline का किसी वैक्टिरया वजाश से तो नहीं है ब्रॉंकोस्कोपी हम करेंगे हम ब्रॉंकों को माऊँस से एंटर करेंगे जिसकी में वियू करेंगे है कि हमार canyon क्यू हो किस लोकेशन पे है किस तरीके कि सेल से किता एक्सेंट तक का हुआ है CT scan हम करेंगे जिसके हैं से माइटिफाइग कर पाएंगे हमारा जो access formation वह किता ज्यादा cell damage कर चुका है कित्य साइज का है किता ज्यादा severe condition में हम्रा इसके में किता ज्यादा टिशू की death हो चुकी किता ज्यादा ज्यादा cell damage हो चुके हैं ठीक है हम उसका medical management एकते हैं anti-microbial therapy हम मेंदी पैनेस्लियों मेट्रोनीडाजोल देंगे पेशेंट को हम चेस्ट फीजो थेरापी इंवाल करेंगे ताकि जो पेशेंट का कर प्रोडक्शन हो रहा है वह रिमूव कर सके एरवे क्लियर कर सके ड्रेन जॉप पस यह सर्जकल प्रोसीजर है इसमें हम जिस एरिया में पेशेंट के एपसेस फॉर्मेशन होगा हम उस एरिया में सर्जकल इंसीजन लगाएंगे और वहां पे एक ट्यूब को इंसर्ट करेंगे और एक साइट में बैग हैंग करेंगे जिसमें पेशेंट का सारा पस जो है उसे ड्रेन आउट कर लिया जाएगा उसे हम ब्रॉंगोडाइलेटर नर्स्ति में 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 हम देने देखा जोईंटी में पेशन को देना है वो रेगुलरली देना है कोई भी उसमें चेंज़ नहीं होनी चाहिए उसके बाद हम पेशन को कुफिंग या डीप ब्रीफिंग एक्ससाइज़स प्रोवाइड करने की खोशिस करेंगे हम पेशन का कफ में चेक करेंगे अगर कोई ब्लैड या कुछ प्रोड्यूस है या नहीं हम पेशन को पेशन को पेंड कंट्रोल करने में नर्स्ति पेशन का माइंड डावर्ट कर सकते हैं तो अगर वीडियो आप लोक का अच्छी लगी हो तो लाइक से चैनल वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगर कोई भी आप लोको डाउट या कोई भी प्राब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं थैंक्यू